हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ क्रिसमस cake की एक बहुत ही यूनिक सी Recipe शेयर करने वाली हूँ। इस cake में ना तो मैं अंडा, ना ही दही, ना ही दूध यूज़ करूँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। cake बनाने के लिए मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। तो सबसे पहले एक बोल में कटे हुए बादाम, काजू, अखरोट, मगज यानी तरबूज और खरबूजे के बीज, गोल्डन किशमिश, ब्लैक किशमिश, मिक्स टूटी फ्रूटी और साथ में मैंने ली है तीन से चार खजूर जिसके बीज मैंने निकाल दिया है और उनको बारीक काट लिया है। तो अभी सारे ड्राई फ्रूट्स को मिक्स करेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स को स्किप कर सकते हैं या ज़्यादा डाल सकते हैं। तो अभी हम इसमें डालेंगे हाफ कप रूम टेम्परेचर पर रखी हुई कोका कोला। तो अभी इन ड्राई फ्रूट्स में कोका कोला को मैंने डाल दिया है और अब इसको एक बार मिक्स कर देंगे और फिर हम इसको पंद्रह मिनट के लिए सोक होने के लिए रखेंगे। तो अभी इसको ढककर रख देते हैं। cake मोल्ड को ग्रीज कर लेंगे। मैं ये cake माइक्रोवेव अवन में बनाने वाली हूँ। मैंने ये एल्यूमिनियम का cake मोल्ड लिया है। cake मोल्ड को ग्रीज करके मैंने एक साइड में रख दिया है। अब एक मिक्सिंग बोल लेंगे और उसमें वन फोर्थ कप रिफाइंड ऑयल डालेंगे और साथ में हाफ कप पिसी हुई चीनी डालेंगे। तो ये घर की पिसी हुई चीनी है। इन दोनों को फ्लफ़ी होने तक हम अच्छे से फेंट लेंगे। अब छलनी रखेंगे और उसमें एक कप मैदा डालेंगे, वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सबको छान लेंगे। इन सबको मिक्स करेंगे और फिर इसमें सोक करके रखे हुए ड्राई फ्रूट्स हम इसमें ऐड करेंगे। तो इसमें ना तो मैंने दही यूज़ किया है, ना ही हम इसमें दूध यूज़ करेंगे, ना ही अंडा यूज़ करेंगे। तो ये सोक किए हुए ड्राई फ्रूट्स मैंने इसमें डाल दिए हैं। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अगर आपको ये बैटर थोड़ा थिक लगे तो आप इसमें एक से दो टेबलस्पून कोका कोला के और ऐड कर सकते हैं। तो अभी ये मेरे को ड्राई लग रहा है, तो इसमें मैं दो टेबलस्पून कोका कोला ऐड करूँगी।
तो अब हम इसको हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे। कोका कोला डालकर cake बनाने की ये Recipe आप एक बार ट्राई ज़रूर करें। बिना अंडा, बिना दूध, बिना दही के सिर्फ कोका कोला डालकर हम cake को बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी cake बनकर तैयार होगा। तो इसे हल्के हाथ से मैंने कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स कर लिया है। cake मोल्ड में बैटर को ट्रांसफ़र करेंगे। माइक्रोवेव अवन को मैंने प्री हीट होने के लिए पहले ही रख दिया था। स्पैचुला से बैटर को एक सार करेंगे और फिर एक बार टैप कर लेंगे। अब प्री हीटेड अवन में cake मोल्ड को रखेंगे और कन्वेक्शन मोड पर 160 डिग्री पर 35 मिनट का टाइम सेट करेंगे। तो मेरे माइक्रोवेव में ये 35 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। आप एक बार 30 मिनट के बाद cake को चेक कर लें और फिर उसी हिसाब से आगे टाइम सेट करें। तो 30 से 35 मिनट के बीच में ये cake बनकर तैयार हो जाएगा। तो अभी 35 मिनट हो चुके हैं, cake बेक हो चुका है। तो एक बार टूथपिक से इसको चेक कर लेंगे। तो सेंटर में हम टूथपिक डालकर देखेंगे, टूथपिक बिल्कुल साफ़ निकली है तो cake बनकर तैयार है। तो आप 30 मिनट के बाद इस तरह से एक बार cake को चेक कर लें। अगर आपको लगे कि cake नहीं बना तो आप 5 मिनट का टाइम और लगा दें। तो मैंने 35 मिनट में इसे बनाया है। तो अभी इसको थोड़ी देर के लिए रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे और फिर इसको डीमोल्ड कर लेंगे। cake बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है। अब cake को कट करेंगे। क्रिसमस पर आप cake की ये Recipe ज़रूर ट्राई करें और फिर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपका cake कैसा बना। अगर आपको cake बनाने की ये Recipe अच्छी लगी हो तो इस Video को लाइक और शेयर ज़रूर करें। cake बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बना है। तो इस तरह से हम बिना अंडे के, बिना दूध के और बिना दही के भी बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी cake बना सकते हैं। कोका कोला से cake बनाने की ये Recipe आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही और भी इजी और टेस्टी रेसिपीज़ देखने के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो monikazz kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching my Video. मिलती हूँ एक और नई Recipe के साथ, तब तक के लिए देखते रहें monikazz kitchen.